ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में हम बेसिकली ये देखते हैं कि स्टार्ट से एंड तक genome assembly बना के उसे एनोटेट कैसे किया जाता है और उसकी क्वालिटी चेक के पैरामीटर्स कैसे बनाए जाते हैं। आज इस लेक्चर के अंदर मैं आपको एक स्क्रिप्ट भी दूंगा कि आप ज़ीरो से लेके सिक्स तक या फाइव तक पूरे के पूरे एनवायरनमेंट बनाएं माम्बा के थ्रू या कोंडा के थ्रू, और वो ऑटोमेटिकली सब कुछ इंस्टॉल करते हैं। अगर आप उस स्क्रिप्ट को फॉलो करेंगे आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी फिर उसके अंदर, ठीक है। सो चेकम एक हमारा पैरामीटर है और एक कॉस्ट है, ये भी मैं इंस्टॉल करने का आपको तरीका बताऊंगा और पूरा एक स्क्रिप्ट आपने पकड़ना है, कॉपी करना है, लिनक्स में पेस्ट करना है and everything will be automatically done और आप फिर उनको यूज़ कर सकते हैं। ये पाइपलाइन ऑलरेडी मेरे एक प्रोजेक्ट का हिस्सा भी है जिसके अंदर मैं ऑलरेडी काम भी कर रहा हूँ, तो मैंने उसके लिए डिज़ाइन की थी। So I I decided to share it with you the method कि आप किस तरीके से पाइपलाइंस को यूटिलाइज करके अपना प्रोजेक्ट कर सकते हैं, खासतौर पे genome assembly का, which is a big part of many other tasks. मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। ये मेरी स्क्रीन है जी आपके सामने, and now we will see कि ये किस तरीके से काम करती है। uh, बड़े तहम्मुल के साथ देखिएगा, ठीक है, and then we will work on this. ये हमारे पास लास्ट टाइम की असाइनमेंट्स थी, काफ़ी लोगों ने नहीं की, it's fine, no problem, लेकिन हमने जो काम करना है उस पर हमने ज़रूर तवज्जो देनी है। ग्रैब सीक्स के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि ये कौन सा इन्वायरमेंट होता है, कैसे बनाया जाता है ग्रैब सीक्स का, और इसको इंस्टॉल करने के बाद किस लाइन में जाके आपने चेंज करनी होती है ताकि आपका एस आर पी नंबर जो है वो चलने लग जाए। ये बाकायदा हमने 93 94 लाइन जो ग्रैब सीक्स की पाइथन में जाके हमने चेंज करनी थी वो मैंने आपको पहले बताया हुआ है काफ़ी लेक्चर्स में, तो इस पार्ट को आप इग्नोर कीजिएगा। लेकिन जो यहाँ पे ये वाला पार्ट है, मैंने यहाँ से स्क्रिप्ट फॉर इंस्टॉलेशन पूरे का पूरा बनाया। जब भी आपके पास genome assembly आती है, आप रॉ रीड से स्टार्ट करते हैं, like these reads fastq dot G Z files. जो हमने एग्जाम्पल ली थी लास्ट टाइम वो था ये वाला paper, complete hybrid genome assembly of clinical multi drug resistant Bacteroides fragilis isolated enable enables comprehensive identification of antimicrobial resistant genes and plasmids, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये हमारे पास एक सैंपल था, इसका हमने एसआरपी नंबर निकाला, कंट्रोल एफ करके हमने यहाँ पे एक्सेशन लिखा था if I remember correctly, तो ये हमारे पास इसका नंबर आ गया था, डिफरेंट किस्म का प्रोजेक्ट नंबर आ गया था। इस प्रोजेक्ट नंबर से हमने फिर आगे फर्दर हमने फास्टक्यू एंड जो हमारी लॉन्ग रीड और शॉर्ट रीड की फाइल्स थी वो हमने निकाली थी, ठीक है। और उन्होंने genome assembly from the assembly pipeline validation is available at this, उन्होंने बाकायदा genome assembly का लिंक भी दिया था और उन्होंने ये भी दिया हुआ है इसके अंदर के कोड कौन सा है जो हमने यूज़ किया है। तो अगर मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करूँ तो बी एफ असेंबली के नाम से उनका कोड है जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे भी ओपन किया हुआ था, this one. उन्होंने प्रॉपर कोड भी दिया कि हमने कैसे पूरी की पूरी असेंबली को ट्रिम, ग्लोर और बाकी चीज़ों को यूज़ करते हुए यूटिलाइज किया। तो बेसिकली उन्होंने एल्यूमिना रीड को पहले क्लीन किया।
ठीक है। उसकी क्वालिटी चेक करके फिर आपने ट्रिम ग्लोर के साथ उन्होंने पेयर रीड को क्वालिटी टेन पे उन्होंने ट्रिम कर दिया था। फिर उन्होंने नैनोपोर सीक्वेंस को ट्रिम किया था using different other parameters. Filt long एक one of the best thing है, जैसे फास्ट पी या हमारे पास ट्रिमिंग टूल होते हैं शॉर्ट रीड के लिए, ऐसे लॉन्ग रीड के लिए भी हैं। फिर उन्होंने कैनू यूज़ किया था for correction of ont reads. आप कैनू भी यूज़ कर सकते हैं, otherwise you can actually use some other like filt long he enough होता है, लेकिन अगर आप कैनू यूज़ करेंगे so there are some things involve in the long reads जिन्हें आप करेक्ट कर सकते हैं। फिर उन्होंने यूनिसाइक्लर हाइब्रिड असेंबलर यूज़ किया था जो हम करने वाले हैं, ठीक है, और उसके अंदर नंबर ऑफ थ्रेड्स और वर्बोसिटी और मिनी फास्टा लेंथ और ये सारा कुछ उन्होंने बताया था। फिर उन्होंने फ्लाई ऑन्ट रीड असेंबली जो है इसे भी यूज़ किया था। आप चेक करें कि यहाँ पे उन्होंने शॉर्ट रीड और दोनों दिए जिससे हाइब्रिड असेंबली आ गई। फिर यहाँ पे फ्लाई यूज़ किया ओ एन टी रीड असेंबली के लिए। ये बेसिकली नैनोपोर की असेंबली को यूटिलाइज करते हुए आपको असेंबली बना के देती है नैनोपोर के थ्रू। फिर मिनी एजम असेंबली थी, ये क्या होती है, ये बेसिकली आपको मिनी मैप के थ्रू एक असेंबली को कन्वर्ट करके देती है। फिर आपके पास कैसा असेंबली थी जो एक अदर असेंबली है। फिर स्पेडस थी, फिर हाइब्रिड स्पेड्स या स्पेड्स असेंबली थी, एंड then आपके पास असेंबली पॉलिशिंग टूल थे डिफरेंट किस्म के, नैनो पॉलिश है, पाइलॉन रनर है, रैकून रनर है, उन्होंने तकरीबन सारे इस स्क्रिप्ट में बताए हुए हैं, ठीक है। और अगर आप उनका पेपर पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्यों इन्होंने इतने ज़्यादा टूल जो हैं वो यूज़ किए हैं and what else we need to do, ठीक है। और उन्होंने हाइब्रिड असेंबली विद यूनिसाइक्लर और इल्यूमिना रीड, फिल्ट लॉन्ग और कैनू के साथ करेक्टेड थे वो किए थे, ठीक है। और उन्होंने बताया है कि ये वाली जो असेंबली थी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट क्वालिटी की थी। इसका मतलब ये है कि बाकी टूल्स यूज़ करने के बजाय अगर डायरेक्टली आप हाइब्रिड असेंबली को यूनिसाइक्लर के थ्रू यूज़ करें आफ्टर क्लीनिंग इट और filtering this Illumina reads with quality control filters और फिल्ट लॉन्ग यूज़ करें एंड कैनो भी यूज़ कर सकते हैं फॉर ऑन रीड यानी कि लॉन्ग रीड सीक्वेंसेस, देन आप असेंबली हाई क्वालिटी की प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, हमने सीधा यूनिसाइक्लर की असेंबली पे जाके भी काम अपना परफॉर्म कर सकते हैं ये एक कोड के साथ। तो उन्होंने बाकायदा उनको कोड्स भी दिए हुए हैं और आपने अगर कैनू को यूज़ करना है, कैनू आप इंस्टॉल कर सकते हैं and you can utilize this one, और या सिर्फ फिल्ट लॉन्ग भी इनफ होता है, आप करेक्शन जो है असेंबली के अंदर भी कर सकते हैं। अभी हमें चाहिए क्या होता है जब भी कोई असेंबली बनानी होती है, हमारे पास फाइल्स जो हैं वो डिफरेंट किस्म की होती हैं। जब हमने असेंबली को जनरेट करना होता है, सबसे पहले फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे देखें तो ये वाली फाइल जो है हमारे पास पैक बायो की है। ये मैंने कहाँ से निकाला है, ये इससे प्रोजेक्ट नंबर लिया और मैंने S R P twenty two thirty six zero five, two two three six zero five के नाम से मैंने इसको सर्च किया एस आर आई के अंदर एन सी बी आई में, और ये मेरे पास पांच किस्म के फाइल्स आ जाएंगे। दो इसमें होंगी, एक ये है और एक ये और एक ये फाइल, ठीक है। तो अगर मैं इनके नाम देख लूँ तो ये फर्स्ट रन है, ये सेकंड रन है, ये मेरे पास इल्यूमिना की दो पेयर्ड एंड सीक्वेंसेस होंगी, P E D N A sequence paired end, ठीक है, और हमारे पास एक होगी पैक बायो की। मैंने इन्हें फिर बाद में डाउनलोड किया and it looks something like this. ये दो इसकी हैं, दो ये हैं और एक पैक बायो की है। सो I know that कि ये वाली एक जो असेंबली है दिस इज 405 एम बी और ये जो है ये 657 के बी की है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास यहाँ पे आप चेक करें तो इसके अंदर थाउजेंड्स में बेस पेयर्स थे, इसमें मिलियंस में बेस पेयर्स हैं। इसका मतलब ये वाली लंबी असेंबली है, मतलब ज़्यादा फाइल वाली। तो इसको हम फर्स्ट रन कह देंगे और इसको हम सेकंड रन कह देंगे, फर्स्ट रन सेकंड रन। ये नैनोपोर की है, ये दोनों मेरे पास हैं एल्यूमिना की क्योंकि वन एंड टू लिखा हुआ है, और ये वाली मेरे पास पैक बायो की है। So either we can use PacBio plus दो एल्यूमिना की, और we can use Illumina and ये जो दो हैं नैनोपोर की, क्योंकि हमारे पास लॉन्ग रीड सीक्वेंसेस नैनोपोर से भी होती है, पैक बायो से भी होती है। तो हम पैक बायो लॉन्ग लॉन्ग रीड दोनों में से एक ले सकते हैं, and then we can utilize this thing. अब अगर हम यहाँ पे देखें तो उन्होंने क्या किया है वो हम देखते हैं यूनिसाइक्लर के अंदर जाके। बाय the way यहाँ पे उन्होंने एक ही इनपुट फाइल दी और आपके पास आउटपुट आ जाती है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप गौर करें यूनिसाइक्लर hybrid assembly में दो शॉर्ट रीड आप देते हैं और एक लॉन्ग रीड देते हैं, ठीक है। समझ आई बात की? आप दो शॉर्ट रीड और एक लॉन्ग रीड देते हैं, then you take an output path, number of threads देते हैं, वर्बोसिटी देते हैं कि कितनी चीज़ों को प्रिंट करना है, एंड then आप there are some other parameters, तो आपके पास असेंबली आ जाती है। अब हमने क्या करना है, पहले तो मैंने शॉर्ट रीड क्यूसी के लिए एक एनवायरनमेंट बनाया जीरो वन के नाम से। उस एक्टिवेट एक्टिवेट करने के बाद मैंने फास्ट क्यूसी, फास्ट पी और मल्टी क्यूसी, ये तीनों की तीनों इंस्टॉल कर ली इसके अंदर। सिंपल, जो स्टार्ट में हमारा काम है, क्योंकि सबसे पहले रीड्स आए हमने उनको क्लीन करना होता है। देन मैंने लॉन्ग रीड के लिए लॉन्ग रीड क्यूसी का बनाया। लॉन्ग रीड क्यूसी में मैंने तीन चार जो हमारे सॉफ्टवेयर उन्होंने इंस्टॉल किया जो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक लॉन्ग क्यूसी है, नैनो फिल्ट है, कैनू है, फिल्ट लॉन्ग है, नैनो प्लॉट है, पाई को क्यूसी है। ये ये कुछ ऐसे टूल्स हैं जो आपको बार बार यूज करने पड़ते हैं लॉन्ग क्यूसी में। अगर आप सिर्फ नैनो फिल्ट भी कर लें और साथ में आप nano plot, sorry filt long है नैनो प्लॉट कर लें, those are enough as well. Nano plot क्या है, ये आपको लॉन्ग जो रीड है उसकी क्वालिटी बताता है, जैसे फास्ट क्यूसी बताता है।
ठीक है। तो आपने ये दो भी कर लें इनफ, लेकिन मैंने बाकी किए हैं क्योंकि मुझे पता है कि later on we can utilize this one as well. अब आगे हमारे पास यूनिसाइक्लर है। यूनिसाइक्लर के अंदर इंस्टॉलेशन की, हमने यूनिसाइक्लर का एनवायरनमेंट बनाया, ये वाली इंस्टॉलेशन की। Then you need to install these tools as well as an as a requirement for Unicycler, और मैंने उनको ऑटोमेटिकली लिख के अपने पास रख लिया ताकि बाद में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। ये मेरा तीसरा एनवायरनमेंट बन गया। फिर मैंने चौथा एनवायरनमेंट बनाया चेक एम और क्वास्ट का, ठीक है। चेक एम जीनोम एक बेसिकली आपका टूल है जो मैंने आपको पिछली दफा बताया था। ये आपको कंप्लीटनेस और आ, मतलब कंटेमिनेशन, ये दोनों चीजें बताता है कि आपकी असेंबली की क्वालिटी कितनी है। देन दूसरा एक और टूल है जिसका नाम है क्वास्ट, तो मैंने उन दोनों का एक एनवायरनमेंट बना लिया, ठीक है। अब इन एनवायरनमेंट को बनाने के बाद now we have to see कि आखिरी हमारे पास क्या चीज़ बचती है। क्वालिटी चेक करने के बाद ये जो असेंबली की फाइल हमारे पास यूनिसाइक्लर देता है उसकी क्वालिटी चेक करते हैं, इफ एवरीथिंग इज फाइन तो उसमें से जो बेस्ट असेंबली होती है उसे हम प्रोका के थ्रू एनोटेट कर लेंगे, which will take only three to four minutes. Then we will have G F F file. उसके बाद हम आगे जाएंगे पेनारू पे या एनवीओ पे। ये पूरा एक वर्क फ्लो होता है किसी भी एक पैन genomics रॉ रीड की फाइल का। इसमें आप जो चीजें सीख रहे हैं, आप पहले तो एक पूरे का पूरा जीनोम असेंबल करना सीख रहे हैं, जो एक बहुत बड़ी चीज है, छोटी सी बात नहीं है जीनोम असेंबल करना, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स अगर आपके पास नोवल स्ट्रेन्स है तो आप जीनोम असेंबल करते हैं, देन उसके ऊपर काम करते हैं। बाय द वे, प्रोका के बाद एक और काम है आपका, वो होता है या तो आप एनसीबीआई ब्लास्ट करते हैं टू फाइंड द टेक्सोनॉमी, या आप छह नंबर पे मैं ये कर लेता हूँ, सेवन नंबर पे आप एक काम करते हैं G D T B, G T D B, wait a minute, genomic taxonomy database, G T D B tool kit को इंस्टॉल करके टू फाइंड टेक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन। आप टेक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन फाइंड आउट करते हैं कि कौन सी चीज की टेक्सोनॉमी क्या है, क्या वो नई है या वो पुरानी है, ठीक है। नोवल होगी तो 96% से कम उसका मैच रेट होगा, अगर वो नोवल नहीं होगी तो वो किसी रिलेटेड स्पीशी या स्ट्रेन के साथ मैच कर रही होगी मोर देन 96% ऑफ होमोलॉजी के साथ। So we do those things as well, but we don't need to do those things. अगर आप डायरेक्टली प्रोका से एनोटेट करके जा रहे हैं तो फास्ट जो आपके पास एनवीओ है वो ऑटोमेटिकली आपको बताती है ये स्ट्रेन कौन सी, when you are doing some pan genomics, ठीक है। तो वो वहां पे आपको आइडेंटिफाई करके आपके जीनोम की बेसिस पे भी आपको बता देते हैं। So it's up to you कि आप किस तरीके से काम करना चाहते हैं, बट यूजुअली जब आप सिंगल जीनोम को सीक्वेंस कर रहे होते हैं then you also go with G D T B tool kit या आप एनसीबीआई जीनोम पे चेक कर लेते हैं। अब G T D B tool kit जो है इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको डेटाबेस पूरे का पूरा।
डाउनलोड करना पड़ता है, which is a big hectic, और वो चौंसठ जी बी का डेटा होता है, तो ये ऐसे ही नहीं चल जाता। You need to have like a big database या बिग कंप्यूटर। मैं इस वजह से आपको बता रहा हूँ ताकि आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि ये डॉक्यूमेंटेशन है इसकी G D T B tool tool kit की, और इसमें सारे का सारा डेटाबेस होता है। इंस्टॉलेशन पे क्लिक करेंगे, इंस्टॉलेशन बहुत ईजी है, लाइक दिस वन, ये चेक करें। आपने क्या करना है, simply wait a minute, Python libraries, just a minute, installation, Bioconda पे क्लिक करते हैं, ये बायोकोंडा आ गया। आपने क्या करना होता है, ये तीन चार कमांड्स रन करनी है, आपका पूरे का पूरा इंस्टॉल हो जाना है। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको कॉपी करूं, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, तो मैं बिल्कुल उसी तरीके से माम्बा के थ्रू अपनी एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकता हूँ। माम्बा, क्योंकि मैं माम्बा यूज़ इस वजह से करता हूँ, इट्स फास्टर। और zero seven underscore G T D B tool kit, बल्कि जैसे नाम लिखा है वैसे लिख देते हैं ताकि हमारे साथ बाद में इशू ना हो। और साथ में आप सेम ही लाइन के अंदर भी इंस्टॉल कर सकते हैं या सेपरेट भी, जैसे मैंने आपको बताया। तो it's up to you, but you can create your own things. So इन्होंने माम्बा का तरीका यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पे जीरो सेवन करता हूँ, अंडरस्कोर करता हूँ, and I like this way कि पहले आप इन्वायरमेंट बनाएं, फिर उसको करें एक्टिवेट यहाँ पे, क्योंकि ये प्रोसीजर जो होता है ना, चलना तो ऑटोमेटिक ही है, बट आप इसको एक्टिवेट कर लें, क्रिएट किया, एक्टिवेट किया, then you can write Mamba install minus C conda forge minus C Bioconda और फिर ये वाली tool kit, then you will add minus Y, और इसके बाद आप लिख देंगे Mamba deactivate. This is the workflow for G D T B tool kit. Install करने के बाद उन्होंने बाकायदा यहाँ पे लिखा है कि आपको डेटाबेस को डाउनलोड करके बताना होगा। सो, अगर आपने ऑटोमेटिकली डाउनलोड करने हैं तो आप सिंपली ये वाली डाउनलोड डॉट एस एच के नाम से इनका एक पूरे का पूरा स्क्रिप्ट है, this one you can run this, ये पूरे का पूरा स्क्रिप्ट रन कर दें आप, आपके पास ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएंगे डेटाबेस। और otherwise you can download based on your own specific environment और आप उसकी बेस पे कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे क्लिक करें ना रेफरेंस डेटा पे, ये लेफ्ट साइड पे, तो आपके पास यहाँ पे वो उसके लिंक भी दे देते हैं कि आप इस तरीके से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। It's more approximately eighty four G B, not sixty four, sorry, eighty four G B का टोटल डेटा है। लेकिन ये एटी फोर जी बी जब आप डाउनलोड करेंगे ना, तो आपका टेक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन यू रन करेगा, and then you will find कि नोवल कौन सा है, नॉन नोवल कौन सा है, और ये ऑटोमेटिकली सारे वो फाइलोजेनेटिक ट्री वगैरह बना के आपको दे देता है। So you don't need to worry about anything if you are using this one, and it's super easy to make as well.
ओके, तो ये GDDB का आ गया। अदरवाइज आप NCBI BLAST जो है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। NCBI BLAST अगर उसकी गिटहब पे जाएं तो आप यहाँ से NCBI BLAST के आ, पूरे के पूरे जो, sorry just a minute, BLAST doc, ये इसका पूरा पूरा डॉक है, आप किस तरीके से ब्लास्ट कर सकते हैं चीज़ों को ऑनलाइन। तो आप स्पेसिफिकली जब जीनोम एनोटेट कर दें उसमें से या तो sixteen S R R N A gene जो होती है उसको sixteen S D N A, R D N A वगैरह जो जीन्स होती हैं स्पेसिफिकली फॉर टेक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन, जो कंजर्व जीन है थ्रू आउट द बैक्टीरिया, उसे पकड़ के आप NCBI में ब्लास्ट कर दें, या आप पूरे के पूरे जीनोम को भी कर सकते हैं using NCBI BLAST, which is kind of hectic somehow, क्योंकि जब आप इस पर काम कर रहे होते हैं तो समटाइम्स you don't know कि किस तरीके से वो किसके साथ मैच कर रही है और डेटाबेस कौन सा यूज हो रहा है। और otherwise you can use other tools as well to blast your gene. अब सिंपल सी बात यह है कि ये सब कुछ बनाने का फ़ायदा क्या है, ये आपको एक तरीका बताना है कि यार आप सब लोग ये काम कर सकते हैं, ये कोई मुश्किल काम नहीं है स्क्रिप्ट बनाना। आप जो बैठ के बार बार एक ही दफ़ा में सारी की सारी इंस्टॉलेशन करते हैं, उसको अगर लिख के आप प्रिंट करके चलाएं तो ये कदरे बेहतर होता है। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने जानबूझ के स्क्रिप्ट को रन किया था, and when I run this script मेरे पास सारा का सारा कुछ ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो गया। ये चेक करें, one two three four five, ये मैंने पांच इंस्टॉल किए हैं। I know कि ये सारा का सारा कुछ ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है इन, इन पांच के पांच में। बाकी मेरे पास पैनरू और बाकी चीज़ें हैं। And now if I run this script, ये जो स्क्रिप्ट है मेरे पास, ये मैंने ऐसे कॉपी करना होता है। लुक मैं देख लूँ पहले, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे सिक्स होना चाहिए, ये दोनों नेम सेम होने चाहिए और एक्टिवेट ज़रूर हो। मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ, एंटर करता हूँ, that's it. I don't need to do anything, automatically installation चल रही है, वो बेशक एक घंटा ले, मेरी जाने बुला, खुद ब खुद चल रहा है सारा कुछ। सिर्फ ये है कि वो निटी ग्रिटीज आपने स्क्रिप्ट की देखनी है, दैट शुड वर्क फाइन। अब ये जो मैंने काम किया है ना, इसी तरीके से जो हमारे पांच स्टेप है ना एनोटेशन तक, वो भी आप ऑटोमेट कर सकते हैं। तो आपको बैठे रहने की ज़रूरत नहीं है कि आप एक दफ़ा बैठे हैं उसको चेक करें कितना फ्रेट स्कोर रखना है, क्या रखना है। यूजुअली स्टैंडर्ड मेथड में ले जाएं, एक दफ़ा रन करें, रन करने के बाद बाद में देखा जाएगा कि कौन से मसले बन रहे हैं इसमें। ऑब्वियसली इसका डेटाबेस अभी मैंने इंस्टॉल करना है, इस वजह से इसमें थोड़ी सी एरर्स आएंगी GDDB में। So we will see that later on, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये मैं अपने जो हैवी सिस्टम है उसके ऊपर ये काम करता हूँ, uh, जो स्लोअर सिस्टम है उसके ऊपर इस पर काम नहीं चलता। राइट, ओके जी, मैं यहाँ पे माम्बा एक्टिवेट करता हूँ। अब मैंने क्या करना है, अब आपको मैं ये वाला स्क्रिप्ट जो है ये मैं भेज देता हूँ, मेरे लिए कोई मसला नहीं है, आप खुद बनाएं तो अच्छी बात है, लेकिन ऑब्वियसली अक्सर औकात मसला होता है खुद काम करने में। सो here you go, ले ये इस वजह से आपको भेजा है कि आप इस तरह के स्क्रिप्ट बनाएं, इस वजह से नहीं कि आपका काम मैंने आसान कर दिया, मैं बैठा हूँ आपके लिए काम करने के लिए, ऐसी बात नहीं है। You should work on yourself as well. अब आपने ग्रैब सीक का भी ऐसे बनाना है स्टार्ट में और बाकियों का भी, ताकि आपको ना नंबरिंग पता हो, सही है, फ्लो का पता हो। ओके ओके जी, नाउ वी विल सी, ये हमारे पड़े हुए हैं जी रॉ रीड्स। अब मैं क्या करता हूँ, मेरी जो पर्सनल प्रेफरेंस होती है ना वो कुछ इस तरीके से है। मैंने यहाँ पे बाकायदा लिखना होता है कि ये मेरी hybrid assembly है, ठीक है, hybrid assembly लिखा, इसके अंदर मैं शॉर्ट रीड्स ये मैं अलहदा रख लेता हूँ, लॉन्ग रीड्स ये अलहदा रख लेता हूँ, सही है, रख लिए। अब मैं वापस जाता हूँ, यहाँ से शॉर्ट रीड्स दोनों उठाऊंगा, कॉपी करता हूँ। ऑब्वियसली मेरे पास जगह है, अगर आपके पास जगह कम है तो आप कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, then I go back again, और मैं सिर्फ ये वाला लास्ट वाला जो हैवी किस्म का नैनोपोर है ना, इसको उठाता हूँ यहाँ से, ठीक है, just to be on one side, otherwise मैं पैक बायो पे भी कर सकता हूँ, but it's better to use nanopore. मैंने यहाँ पे इसको प्रिंट कर दिया, तो मेरे पास शॉर्ट भी आ गया, लॉन्ग भी आ गया, ठीक है जी। अब मैंने यहाँ पे स्क्रिप्ट क्रिएट करना है अपना, एस एच फाइल जो है, इसको मैं बोलूंगा assembler dot S H, assembler dot S H, right. अब मुझे मेरे इन्वायरमेंट्स का पता है सभी का, ये वाले मेरे इन्वायरमेंट है, मुझे मेरे टूल्स का पता है कि मैं किस तरीके से रन करूंगा, मुझे पता है फास्ट क्यूसी किस पे करनी है, मुझे पता है बाकी चीज़ें किस पे करनी है। Now we will create a big environment here. इसका बेस्ट वे ये होता है कि आप परप्लेक्सिटी में जाएं, मैं आपको टोटली ट्रिक बताने लगा हूँ, अब आप पे डिपेंड करता है आप इसको किस तरीके से गेन करते हैं। यहाँ पे आप जाएं या चैट जीपीटी पे चले जाएं, इट्स अप टू यू। मैं यहाँ पे कहता हूँ create a script with parallel computation, बल्कि सिंपल पहले बनाते हैं, create a script to clean short reads from, मैं साथ में पाथ भी दे रहा हूँ, ठीक है, short reads and directory, create a script to clean short reads from this short read directory and paste in short reads के अंदर। Wait a minute, it's making some issues.
सिर्फ एक मिनट दीजिएगा, मेरा सिस्टम जो है उस पर एनी डेस्क प्रॉब्लम कर रहा है, जस्ट अ मिनट। ठीक है जी, आपके सामने अब स्क्रीन नज़र आ रही होगी। तो यहाँ पे आपने लिखना है कि इसके अंदर क्लीन शॉर्ट रीड्स का फोल्डर बना दो। अब ये मैं क्यों कर रहा हूँ, इससे क्या होगा, मुझे पता चल जाएगा कि इसने क्या करना है, स्क्रिप्ट बनाना है clean short read from this to this, ठीक है। Also check quality before and after the cleaning process using fast QC. Use fast P as trimmer. Let's see. इसको मैं रन करता हूँ और कुछ इस तरीके से हमारे पास ना एक स्क्रिप्ट आ जाता है बैश की फॉर्मेट में, ठीक है। तो आपको अगर नहीं पता बैश क्या होता है तो यूजुअली ये फाइल आप डायरेक्टली अगर रन करते हैं इस, इस स्क्रिप्ट को, बैश स्क्रिप्ट को, तो ये ऑटोमेटिकली इसको आप आ, आ, मतलब पीछे कुछ लिखे बिना ही इसको रन करेंगे, इस पूरे स्क्रिप्ट को ओपन करेंगे, ये ऑटोमेटिकली रन करना स्टार्ट कर देगा। मैं इसको कॉपी करता हूँ जी और इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे क्या आ रहा है, बिन बैश यहाँ पे लिखा आ रहा है, विच शोज के ये ऑटोमेटिकली एक बैश स्क्रिप्ट है। इसका मतलब ये है कि जब मैं मैं इस फाइल को क्लोज करके यहाँ से आपको फोल्डर में ले जाता हूँ, यहाँ पे अगर मैं इसको बैश लिख देता हूँ, ये वही चीज़ है जो हमने स्टार्ट में लिखा है। सो इट्स जस्ट शोइंग के ये स्क्रिप्ट कौन सा है। बैश एक लैंग्वेज है, अगर आपको नहीं पता सो दैट्स इजी। अब यहाँ पे स्टार्ट में उसने बोला है कि clean the, uh, create the clean short read directory if it's not already exist. तो सबसे पहले उसने ये बनानी है, फिर उसने एक फॉर लूप बनाया for all the files in the short reads directory, for files in the short read dot fastq. अब हमें पता है जो हमारी फाइल्स हैं वो dot fastq dot G Z है, तो हमने यहाँ पे डॉट जी जी खुद से लगाना है, अगर नहीं लगाएंगे तो वो रन नहीं करेगा। एंड डू क्या करना है, फास्ट पी लगाओ, आई लो फाइल आउ ओ करो इसको, इसमें इनपुट, और फिर बाद में उसकी H T M L report बनाओ और इसको आप यहाँ पे पेस्ट कर दो, and then you have a lot of other H T M L reports. लेकिन अगर आप गौर करें यहाँ पे तो एक तो ओरिजिनल फास्ट क्यू फाइल्स को रिमूव अगर आप करना चाहते हैं so you can add this one, अगर नहीं रिमूव करना तो इसको आप यहाँ से बंद कर दें। तो यूजुअली क्या होता है, लोगों के पास स्पेस कम होती है तो आपने इसको रिमूव नहीं करते। तो मैं ओरिजिनल फाइल्स रखता हूँ, तो मैं इसको ऐसे रन करूंगा। अब ये फास्ट पी का स्क्रिप्ट आया, यहाँ पे ये मेरे पास स्क्रिप्ट आ गया कि इस तरीके से आपने रन करना है। अब इस स्क्रिप्ट को थोड़ा सा समझते हैं। उसने बोला है कि यहाँ पे फास्ट क्यू इनपुट लो आई फाइल, यानी कि ये वाली फाइल लो यहाँ से, ठीक है। अब हमारे पास कितनी फाइल्स हैं, दो, दो फाइल्स है ना, एक बड़ा आई है एक छोटा आई है। तो इसको नहीं पता, हमने बताया नहीं था कि पेयर्ड एंड है। अगर मैं इसको बताऊं we have paired end reads, please also add number of threads in the script. अब आपका ना सारा काम ऑटोमेट हो रहा है आजकल, तो प्रॉम्प्ट का अगर आपको पता है कैसे बनाना है so it will work in really nice way, you will see now. ले जनाब, अब इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, अगेन मैं यहाँ पे नीचे पेस्ट करूंगा ताकि अगर कोई चेंज आने वाली हो तो मैं उसको इजीली देख सकूं, राइट। यहाँ पे ये हमने स्क्रिप्ट देख लिया था, यहाँ तक हमारा क्लियर था, मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ। अब ये हमारी नई चीज़ आ गई है, files dot fastq dot G Z. अब उसने क्या किया, पहले फर्स्ट रीड को देखा है, फिर सेकंड रीड को यहाँ से देखा है। तो अब वो फाइल वन फाइल टू को लिख रहा है, फाइल वन फाइल टू को लिख रहा है। नाउ एवरीथिंग इज फाइन। हम यहाँ से इसको कॉपी करके फॉर लूप को मैं यहाँ से बल्कि कट करूंगा और इस फॉर लूप से रिप्लेस कर दूंगा, ठीक है। अब लास्ट पे उसने क्या किया, run fastq on the clean reads, वो क्लीन रीड्स पे रन कर रहा है, सही हो गया। आप वो भी कर सकते हैं क्लीन रीड्स के ऊपर, ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपके पास डबल क्लीन रीड्स पे हो जाएगा, राइट। अब अगर हम इसको गौर करें तो यहाँ पे जो फास्ट पी का डिफरेंट क्राइटेरिया होता है वो नहीं लिखा हुआ। मतलब अगर आप फास्ट पी के ऊपर जाएं, अगर हम फास्ट पी के ऊपर जाएं, फॉर एग्जांपल फास्ट पी और इसकी गिटहब पे जाएं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें माइनस टी थ्रेड्स वगैरह भी आपने देने होते हैं, and then there are many other things, for example अगर मैं डायरेक्टली इसके यूज़ पे जाऊं तो ये आपका फास्ट पी है, पेयर्ड एंड रीड है, and then you can utilize it. और otherwise there is another way, Mamba activate zero one, let me see, zero one Mamba env list Mamba activate zero one underscore short reads QC. इसको एक्टिवेट करता हूँ, यहाँ पे मैं फास्ट पी माइनस एच लिखता हूँ तो ये मेरे पास आ गया सारा कुछ, ठीक है। तो बेसिकली मैं यहाँ से जो चीज़ लेना चाहता हूँ वो है आपका जो क्वालिटी पैरामीट्रिक है। अगर आपको याद हो तो ये इसके एसेंशियल पैरामीटर हैं, और अगर हम यहाँ पे गौर करें तो फ्रेड स्कोर की यहाँ पे एक कमांड थी, माइनस जे थी या माइनस क्यू थी, यस माइनस क्यू। तो आपने माइनस क्यू यहाँ पे अपना मेंशन करना है कि कितना क्वालिटी मैट्रिक आपको चाहिए, ठीक है, माइनस क्यू। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, माइनस ओ के बाद अगर इसको मैं और छोटा करूँ तो यहाँ पे हम एक और काम कर सकते हैं, इनको लाइनों में तोड़ सकते हैं लाइक दिस। तो आप ये बैकवर्ड स्लैश लगाएंगे तो ये लाइनों में टूट जाएगी। और यहाँ पे जितने भी नंबर ऑफ कोर्स हैं, इसका मतलब है जितने भी नंबर ऑफ कोर्स हैं माइनस डब्ल्यू का मतलब वो सारे के सारे यूज कर लेगा, ठीक है। ये जो कमांड है ये नंबर ऑफ कोर्स की है। और अगर आप गौर करें इसके अंदर, ये जो हमने स्क्रिप्ट बनाया था इसके अंदर पहले कोर्स नहीं हमने दिए थे, फिर बाद में जब मैंने पूछा then it gave us some number of cores. Number of cores मेरे पास आ गए यहाँ पे। जो माइनस क्यू है वो हम यहाँ पे 25 रख लेते हैं just to be on safe side, ठीक है। और यहाँ पे माइनस लेट मी सी, अगर थ्रेड्स वगैरह यहाँ पे आते हैं, माइनस टी ट्रिम टेल है, माइनस टी यहाँ पे स्मॉल ये भी ट्रिम टेल है, माइनस जे होगा थ्रेड्स यहाँ पे कहीं पे, माइनस पी पी पी, और we can see here as well. यहाँ पे अगर मैं कंट्रोल एफ करके थ्रेड्स करूँ, यूजुअली इट यूज 8 थ्रेड्स, तो अगर आपने ज़्यादा भी इंक्रीज करना है you can use that one as well. तो मैं 8 ही रहने देता हूँ, ज़्यादा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी वो माइनस डब्ल्यू वाली कमांड भी लगाई हुई है। So I think it's fine. अब यहाँ पे रन फास्ट क्यू हो रहा है ऑन द क्लीन रीड्स, तो हमने क्लीन रीड्स के अलावा हमने ओरिजिनल रीड्स पे भी तो रन करना है ना पहले इसके। तो अगर मैं यहाँ पे इसको कॉपी करके ये जो फाइल बनती है इसके बाद, बल्कि यहाँ पे अगर मैं फास्ट क्यूसी पहले रन करना चाहूँ, I can do that as well. तो मैं फास्ट क्यूसी कहाँ पे रन करूँगा, शॉर्ट रीड्स के ऊपर, जो फास्ट क्यू dot G Z की फाइल है, ठीक है। ये वाली fast Q dot G Z one वाली भी है, शॉर्ट रीड फिर नंबर टू भी हमारे पास है यहाँ पे, और ये है जनाब क्लीन रीड से पहले वाली फाइल डॉट जी जी। और आप अगर गौर करें यहाँ पे आप जो फाइल आउटपुट में ले रहे हैं, this would be in fastq dot G Z as well, क्योंकि हम सेम वही वाली फॉर्मेट ले रहे हैं जो हम दे रहे हैं। लेट्स सी, इसको रन करते हैं। अब ये हमारे पास बिफोर एंड आफ्टर जो है हमारे पास रिपोर्ट्स जो हैं इसकी आ जाएंगी, ठीक है। And then at the end we will run multi QC. वो अगर आप सीधा सीधा रन करना चाहें तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं जनाब मल्टी क्यूसी डॉट, मतलब यहाँ पे रन करो माइनस डी, यानी कि पूरे के फोल्डर जे देख लो जिसके अंदर ये सारी इश्यूज हैं, एंड दैट्स इट। ये पूरा का पूरा हमारा एक स्क्रिप्ट बन गया। एंड लेट्स सी कि ये स्क्रिप्ट क्या कहता है। मैं क्या करता हूँ, असेंबलर डॉट बैश अभी मैंने स्टार्ट किया है, तो अभी आगे आगे हम इसको स्क्रिप्ट को बनाते जाएंगे स्टेप बाय स्टेप करते हुए। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको रन करके देखते हैं इस स्क्रिप्ट को। एल एस करता हूँ तो मुझे पता है मैं उस एक फोल्डर में नहीं हूँ, तो मुझे स्पेसिफिकली उस फोल्डर में जाना है जहाँ पे ये स्क्रिप्ट पड़ा है। उसके लिए आपको पता है कि आप यहाँ पे अगर कॉपी करें और सी डी पेस्ट, ये मैं उस असेंबलर में आ गया हूँ, एल एस किया तो मेरे पास ये वाला आप देखें स्क्रिप्ट पड़ा है। अब अगर मैं यहाँ पे इसको फॉरवर्ड करके let's see that assembler dot bash, let's see अगर ये काम करता है तो मैंने ये रन करने की कोशिश की है, विल सी अगर ये रन हुआ है कि नहीं। मेरे पास फिर से ये स्टक हो गया, just give me one second, just one second जनाब, ये मेरे पास ना मसला करने लग जाता है। यस नाउ इट्स फाइन। अच्छा, उसने बोला है कि जी परमिशन डिनाइड। परमिशन डिनाइड क्यों है? आपको याद है सी एच मोड वाला, एल एस माइनस एल अगर मैं करूं तो यहाँ, sorry L S minus L अगर मैं करूं तो आप चेक करें हमारे पास असेंबलर के पास एग्जीक्यूशन की परमिशन नहीं है, तो हमने इसको वो परमिशन देनी है। उसके लिए सी एच मॉड करके माइनस एक्स और फाइल का नाम हम लिख सकते हैं। लेट्स सी अब हमारे पास परमिशन है कि नहीं, अभी भी नहीं आ रही। So how we can add that C H mod, इसका था कोई minus U then X I guess and then assembler. और otherwise we can go here, properties, permissions और access, read and write, allow execution as program, run. अब देखते हैं ये रन करता है कि नहीं करता। तो assembler bash skipping short read one dot fastq dot gz which does not exist or couldn't be read. चलें, खैर काम हमारा चल रहा है, वी विल सी कि कौन कौन से मसले इसमें आते हैं। So it is working in a way, और ये एनालिसिस हमारा चल रहा है शॉर्ट रीड के अंदर। ये दोनों की फास्ट क्यूसी नहीं चली, there was something wrong, we will see that. और क्लीन शॉर्ट रीड्स जो हैं हमारे वो प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो गए हैं, अगर आप गौर करें तो। ये हमारे पास क्लीन रीड्स आ गए हैं जी जी और ये जी जी। तो मल्टी क्यूसी भी इस पर चल पड़ी है, वी विल सी दैट कि मल्टी क्यूसी कैसे चली है। ये मल्टी क्यूसी रिपोर्ट है, ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आ, ये वाली फाइल जो है वो चल पड़ी है। So this is how it works. आप एक, इस तरीके से देख सकते हैं कि आपकी फाइल जो है वो कैसे रन हो रही है। तो ये जो मसला है ना हमारे पास वो ये है कि स्टार्ट में शॉर्ट रीड के ऊपर यहाँ पे हमारे पास फास्ट क्यूसी नहीं चली, जो पहला स्क्रिप्ट था हमारा ये वाला नहीं चला। तो हम सिंपली ये भी कर सकते हैं कि यहाँ पे ओके नाउ आई नो कि मसला क्या था। शॉर्ट रीड्स के बाद इस तरीके से हमें लगाना था। तो अगर हम सारे के सारे fast Q dot G Z कर दें सो ये ठीक है। अब मैं बाकी सभी को रोकता हूँ, बल्कि ये वाला अकेला भी चला दूंगा ना, so it will be fine. यहाँ पे इसको मैं रन करता हूँ, hopefully it will run, yes. तो ये हमारे पास अब इन दोनों की जो क्लीनिंग रिपोर्ट है वो आ जाएगी यहीं पे फास्ट क्यूसी के तौर पे, लाइक दिस। तो आप देख सकते हैं कि जो डॉट जिप फाइल और फास्ट क्यूसी जो है ये हमारे पास आ रही है एज ए क्लीनिंग रिपोर्ट, और बाकी चीज़ें जो हैं हमारे पास वो हमारे रीड्स हैं। सो वी नो दैट कि हमारा ये जो काम चल रहा है दोनों पे ये सही चला है बिल्कुल, and we can actually work on this. अब ये वाला काम करके हम इसको माइनस ओ करके ना इसको एक स्पेसिफिक फोल्डर में भी लेके जा सकते हैं इफ यू वांट। तो उसका अगर फोल्डर बनाएं हम फास्ट क्यूसी, बल्कि अगर इसी के अंदर आप एक फोल्डर बनाएं कॉपी, फास्ट क्यूसी, इसको कह देते हैं बिफोर। क्या ख्याल है? ये फास्ट क्यूसी बिफोर हो गया माइनस ओ, ये फास्ट क्यूसी बिफोर। और अगर हम यहाँ पे देखें तो dot short read clean short reads की बजाय हम इसको यहीं पे एक और फोल्डर बना देते हैं फास्ट क्यूसी आफ्टर, तो हमें पता होगा कि बिफोर एंड आफ्टर हमने क्लीनिंग की है। ये ऑटोमेशन जो है स्क्रिप्ट की टाइम, इट टेक्स टाइम, लेकिन एट द एंड आपको ये पता चल जाएगा कि किस तरीके से ये काम करता है। और ऑब्वियसली ये जो काम आपने किया ये फास्ट क्यूसी का हो गया, और अगर हम इसी को, मैं इसी चीज़ को मल्टी क्यूसी में भी करना चाहूँ तो I can do that as well. तो यहाँ पे शॉर्ट रीड्स के अंदर फास्ट क्यूसी आफ्टर के बाद मैं मल्टी क्यूसी भी कर सकता हूँ। तो ये तीन फोल्डर मुझे बनाने भी हैं, ठीक है, fast QC before, fast QC after and multi QC. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसका बेस्ट वे ये होता है कि आप पहले यहाँ पे इनपुट डायरेक्टरी दे दें, इनपुट डायरेक्टरी, और फिर आउटपुट डायरेक्टरी दे दें, और अदरवाइज आप यहीं पे बता दें एम के डी आई आर। पहला फोल्डर आपने ये वाला बनाना है जिसमें आपकी बिफोर आउटपुट जाए, कॉपी पेस्ट। दूसरा आपने ये बनाना है जिसके अंदर आपकी दूसरी आउटपुट जाए, मैं इसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ एम के डी आई आर। और तीसरा आपने ये बनाना है जिसके अंदर आपकी मल्टी क्यूसी की रिपोर्ट जाएगी, एम के डी आई आर, और यहाँ पे मल्टी क्यूसी की रिपोर्ट। ये तीन फोल्डर आपने पहले बनाने हैं, फिर सारा काम चलेगा आपका और ये ऑटोमेट हो जाएगा सारे का सारा script until now. Now we will run and see कि ये हमारा काम कैसे करता है। ऑब्वियसली जो पुरानी चीज़ें हैं वो हम डिलीट कर देते हैं अभी। ये जिप फाइल, ये फास्ट क्यूसी, ये वाली, ये वाली, इसको मैं डिलीट करता हूँ, और क्लीन शॉर्ट रीड वाली को भी मैं डिलीट कर देता हूँ। अब हमारे पास सिर्फ ये शॉर्ट रीड्स पड़े हुए हैं जिनको हम क्लीन करने वाले हैं, ठीक है। और ये मल्टी क्यूसी जो है हमने बनाई थी, इसको मैं यहीं से डिलीट कर देता हूँ क्योंकि हमारा ये वाला प्लान नहीं है कि यहीं पे मल्टी क्यूसी बनाए, otherwise we have to do this in in short QC. मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ। Now I will run this again, let's see कि क्या होता है। लें जनाब, अब आपका होपफुली ये काम जो है ये चलने लग गया है। Let's see, okay, started analysis and working on this. Short reads के ऊपर जाएं तो ये फास्ट क्यूसी आफ्टर है, बिफोर है, मल्टी क्यूसी है, ठीक है। अब जैसे ये रन होगा फास्ट क्यूसी, फिर ऑटोमेटिकली आपका क्लीन रीड्स बन जाएगा, यानी कि अभी ये वाला पार्ट रन हो रहा है यहाँ तक, फिर इसके बाद ये क्लीन रीड का बनेगा, फिर क्लीन रीड्स आपके पास आएंगे, and then you will have this multi QC, ठीक है।
तो इस तरीके से अगर आपका सिस्टम हैवी है so it it will run in maybe in couple of minutes और आपके पास पहला प्रोसीजर जो है वो ऑटोमेट हो जाएगा। आई नो कि ये आपने पहले किया हुआ है एंड ऑल्सो नो दैट कि शायद आप इस वक्त बोर हो रहे हो, बट एट द एंड यही काम अगर आपको 26 फाइलों पे करना पड़े, जस्ट इमेजिन। तो ये ऑटोमेट करने का तरीका कार है। हम नाम नहीं दे रहे, हम सिर्फ पाथ दे रहे हैं। अगर ये काम 26 पे करना पड़ेगा सेम स्पीड के साथ चलेगा। सो नाउ वी नो कि यहाँ पे फास्ट क्यूसी आफ्टर है, ठीक है, ये फास्ट क्यूसी बिफोर है। इसको आप और अच्छा कर सकते हैं। कैसे? यहाँ पे बिफोर के पीछे जीरो वन लगा दें, इसके पीछे जीरो टू लगा दें, ठीक है, मतलब जीरो वन अंडरस्कोर और यहाँ पे मैं कह देता हूँ जीरो टू, तो वो ऑटोमेटिकली ना एक सीरीज में आएंगे। क्लीन रीड्स के पीछे फिर मल्टी क्यूसी आप वैसे ही रहने दें, क्योंकि जो मल्टी क्यूसी है वो वैसे ही जीरो थ्री पे हो जाएगी, आ, या इसको जीरो फोर कर दें तो इसका नहीं, इसको हम ऐसे रहने देते हैं, क्लीन रीड्स भी वैसे रहने देते हैं। अब इसको मैं दोबारा से रन नहीं करने वाला, सिर्फ उनके नाम मैं खुद से चेंज कर दूंगा जो मैंने वहां पे किए हैं, ठीक है। जीरो टू, ये मुझे, मुझे ना फिर सीक्वेंस आ जाएगी इसकी, जीरो वन, ये रही जी सीक्वेंस। मेरे पास पहले फास्ट क्यूसी रन हुई है, फिर बाद में रन हुई है clean road, road sheet, short reads यहाँ पे पड़े हैं। मैं इसको जीरो टू इस वजह से नहीं दे रहा क्योंकि we need to use this folder again and again, so it's it's better to make it in this way. Then ये मल्टी क्यूसी ऑलरेडी बन गया, you don't need to run this algorithm, और ये आपके पास मल्टी क्यूसी आ गई है। अब यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें जो हैं ऑटोमेटिकली आपकी पड़ी हुई हैं मल्टी क्यूसी के अंदर। फास्ट क्यूसी आपके पास शॉर्ट रीड है ये वाली, फिर ये शॉर्ट रीड है आपके पास दोबारा से। सो बिफोर एंड आफ्टर दोनों की फास्ट क्यूसी आपके पास पड़ी है। ये बिफोर वाली फाइल की अगर आप गौर करें, ये ये चेक करें, यहाँ पे आ रही है आपके पास, और ये आफ्टर की है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके रीड्स जो हैं अभी तकरीबन यूनिक रीड्स इतने हैं, मल्टीपल रीड्स इतने हैं, और ये आपके पास इस तरीके से डिटेल आ रही है। पूरे का पूरे का फ्रेड स्कोर आपके पास ये है, बिफोर का ये था, आफ्टर का ये हो गया, because we put a big gap there. और अडेप्टर्स वगैरह रिमूव हो गए automatically, and there are many other things जो ऑटोमेटिकली रिमूव हो चुकी हैं। So our reads are quite clean. ये आफ्टर वाले ऊपर आ रहे हैं, बिफोर वाले नीचे आ रहे हैं। So you can have an idea कि हमारे पास टोटल रीड्स पहले इस तरीके से, फिर बाद में यहाँ पे हमारे पास अभी इस रीड के सीक्वेंस है 1.4 एंड 1.4 होगी, पहले 1.5 1.5 समथिंग थी, ठीक है। So this is the way to deal with long read, short reads. अब इसको मैं पूरे के पूरे को नाम देता हूँ। अब इसको मैं इस तरीके से ना पूरे के पूरे को ऐसे लिख दूंगा, जीरो वन शॉर्ट रीड्स क्लीनिंग। ये हमारा असेंबली का पहला पार्ट हो चुका है। ये मैं ऑटोमेट कर रहा हूँ स्क्रिप्ट, ठीक है। तो इसको हम इसी तरीके से ऐसे कर लेते हैं, एंड देन मेरे पास दोबारा से ये स्टक हो गया। It will take a minute, just minute.
ओके, तो फोल्डर बनाते वक्त आप नाम देते हैं, लेकिन जब उस फोल्डर में किसी चीज़ को सेव करना है then you give the path with the slash at the end, ठीक है। तो इस वजह से वो अक्सर औकात आपको ये लगता है। अच्छा, जो मैं C H mode plus X लिखना था वो माइनस एक्स लिख रहा था, that's why the problem happen. लेकिन हमारे पास तोड़ होते हैं, तो कुछ चीज़ें अगर आपको याद नहीं रहती तो आपको दूसरा तरीका आना चाहिए कि आप परमिशन कहाँ से जाके चेंज कर सकते हैं, तो it would be easier than at the end. Okay जी, ये हमारा हो गया जी फास्ट क्यूसी का तरीकाकार, राइट। अब हम अपनी हाइब्रिड असेंबली के लॉन्ग क्यूसी के तरीक़ेकार पे चलते हैं। मैं यहीं पे रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ इस लेक्चर की और अगले लेक्चर की रिकॉर्डिंग स्टार्ट करता हूँ।